मैं हूं Abhishek Bareth और आप देख रहे हैं धमचिक। कल London में एक हैकर ने दावा किया था कि 2014 के लोकसभा चुनाव में EVM यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को हैक करने की गड़बड़ की गई थी। इस साइबर एक्सपर्ट की पहचान सैयद शुजा के रूप में हुई है। सैयद ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में स्काइप के जरिए ये खुलासे किए। जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सैयद शुजा ने दावे किए हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस London में इंडियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन यूरोप की तरफ से करवाई गई थी। सैयद शुजा ने स्काइप के जरिए प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया, जिसमें उसने अपना चेहरा ढका हुआ था। शुजा जो कि एक हैकर हैं, उसने कहा कि उसकी टीम ने हैकिंग की कोशिशों को नाकाम नहीं किया होता तो भारतीय जनता पार्टी राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी जीत दर्ज करती। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल भी मौजूद थे और जिनकी वजह से प्रेस कॉन्फ्रेंस को कांग्रेस का प्रायोजित स्टंट कहा जा रहा है और सैयद शुजा के दावों को कांग्रेस की चुनावी चाल बताया जाने लगा है। सबसे पहले आप ये जानिए कि शुजा ने आखिर दावे क्या क्या किए हैं। शुजा के मुताबिक 2014 के आम चुनाव में रिलायंस जियो ने भाजपा की मदद की थी ताकि भारतीय जनता पार्टी को EVM hack करने के लिए लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल मिल सके। bjp ने मिलिट्री ग्रेड फ्रीक्वेंसी ट्रांसमिट करने वाले एक मॉड्यूलेटर का इस्तेमाल करके EVM hack की थी। सैयद ने कहा कि 2015 में भी हमारी टीम ने bjp की EVM hack करने की कोशिशों को मॉनिटर और इंटरसेप्ट भी किया था। सीधे शब्दों में कहा जाए तो शुजा का दावा है कि उसकी टीम को Electronics Corporation of India Limited की तरफ से ये पता लगाने का काम दिया गया था कि EVM कैसे हैक हो सकती है। शुजा ने कहा कि हमने bjp की कोशिशों को दिल्ली के 2015 के विधानसभा चुनाव में भी इंटरसेप्ट किया था, जिसकी वजह से ही आम आदमी पार्टी को 70 में से 67 सीटें मिली थी। शुजा ने दावा किया कि 2015-2014 में केंद्रीय मंत्री गोपीनाथ मुंडे की हत्या हुई थी क्योंकि उन्हें EVM hacking की जानकारी थी। गोपीनाथ मुंडे की 2014 में एक सड़क हादसे में मौत हुई थी और नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी के अफसर तंजील अहमद गोपीनाथ मुंडे की हत्या की जानकारी रखते थे, तो उन्होंने इस मामले में FIR करने की कोशिश की थी और इस वजह से ही तंजील अहमद की भी हत्या कर दी गई थी। अब हम आपको ये बताएंगे कि इतने सारे दावे करने वाला हैकर है कौन। उसके बारे में जो जानकारी अब तक सामने आई है उसके अनुसार सैयद शुजा हैदराबाद का रहने वाला है और एक साइबर सिक्योरिटी रिसर्चर है। इस वक्त अमेरिका में नौकरी करता है और उसकी माने तो वो EVM बनाने वाली भारतीय कंपनी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स निगम लिमिटेड में काम करता था।
Syed Shuja के अनुसार EVM hack करने की ट्रायल उसकी टीम को ही दी गई थी और उन्होंने बाद में EVM hack करके भी दिखाई थी, जिसकी वजह से उस पर हैदराबाद में एक जानलेवा हमला भी हुआ था। शुजा के अनुसार वो इस हमले में बच गया, पर उसके साथी दंगों के शिकार करार देकर मार दिए गए। गोपीनाथ मुंडे की मौत को लेकर किए गए दावे में उसने एक और सनसनीखेज तथ्य भी जोड़ा है कि पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या भी EVM की गड़बड़ियों की पड़ताल की वजह से ही हुई थी। गोपीनाथ मुंडे के भतीजे धनंजय मुंडे ने इस साइबर एक्सपर्ट के दावे पर हैरानी जताई है और ये भी कहा कि गोपीनाथ मुंडे से प्रेम करने वाले सभी लोगों ने हमेशा उनकी मौत पर सवाल या निशान लगाए हैं। गौरतलब है कि गोपीनाथ मुंडे की सड़क दुर्घटना में 2014 में भाजपा को लोकसभा चुनाव में जीत मिलने के कुछ ही सप्ताह में मृत्यु हो गई थी। रांकपा के नेता धनंजय मुंडे ने ट्वीट करके मामले की जांच रिसर्च एंड एनालिसिस विंग से करवाने की मांग की है। अब हम आपको भारतीय विशेषज्ञों की राय बताएंगे कि क्या EVM hack की जा सकती है या फिर नहीं। भारतीय निर्वाचन आयोग के टेक्निकल एक्सपर्ट और IIT Bhilai के डायरेक्टर डॉक्टर रजत मूना के अनुसार EVM ऐसी स्टैंड अलोन मशीनें हैं जो टेम्पर प्रूफ हैं, जिनमें किसी भी वायरलेस मीडियम से छेड़छाड़ संभव ही नहीं है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त इसी महीने की शुरुआत में कह चुके हैं कि EVM से छेड़छाड़ संभव नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को मामले में दोषी ठहराया जा रहा है। इस मामले में केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने इसे राजनीति से प्रेरित बताया है। हैकथॉन में कपिल सिब्बल की मौजूदगी को लेकर नकवी ने कहा कि भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था को बदनाम करने के लिए राहुल गांधी और सोनिया गांधी ने कपिल सिब्बल को वहां भेजा है। अब कांग्रेस ने बचाव करते हुए कहा कि इस कार्यक्रम में उनकी कोई भागीदारी नहीं है, कपिल सिब्बल तो वहां एक निजी निमंत्रण पर गए थे। अब इस मामले में जितने और अपडेट्स आएंगे वो हम आपको धमचिक के माध्यम से बताएंगे और जाते जाते आपसे ये कहेंगे जो हम हमेशा कहते हैं कि धमचिक मचाते रहिए।